नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल पर। दोस्तों आज आपके लिए लेकर आ चुके हैं राजस्थान बीएसटीसी परीक्षा के लिए राजस्थान जीके के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम के लिए अति महत्वपूर्ण हैं। तो दोस्तों अगर आपको राजस्थान बीएसटीसी परीक्षा के पेपर में अच्छे नंबर लाने हैं तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना है, जिससे कि बीएसटीसी के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस आपको मिल सकें। तो दोस्तों देखिएगा, यहाँ पर आपके सामने पहला प्रश्न दिया गया है, राजस्थान का वह स्थल जो पशुपालन का प्राचीनतम साक्ष्य प्रस्तुत करता है। यानी कि दोस्तों पशुपालन का दोस्तों प्राचीनतम साक्ष्य कौन सा स्थान दोस्तों करता। तो यहाँ पर दोस्तों क्या आंसर होने वाला है दोस्तों, दर, आहाड़, कालीबंगा या फिर बागोर। तो हमारा करेक्ट आंसर होने वाला दोस्तों बागोर, यानी कि ऑप्शन डी इसका परफेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देखिएगा, राजस्थान का राजकीय खेल क्या है? ये प्रश्न दोस्तों पिछली बार एग्जाम में पूछा गया था। तो राजस्थान का राजकीय खेल क्या है दोस्तों? तो दोस्तों आप सभी को पता है राजस्थान का राजकीय खेल दोस्तों क्या होने वाला है, यानी बास्केटबॉल होने वाला है। तो basketball option D will be the correct answer to this question. Next देखिएगा, राजस्थान के भौगोलिक क्षेत्र को राजस्थान नाम कब दिया गया? यानी दोस्तों ये पूछा गया, यानी कि राजस्थान नाम, यानी दोस्तों हमारा जो राजस्थान है उसका जो एकीकरण जो हुआ था वह दोस्तों सात चरणों में समाप्त हुआ था। ठीक है, सात चरण में समाप्त हुआ था। तो जो सबसे लास्ट यानी दोस्तों जब राजस्थान नाम दिया गया था तो वह कब दिया था दोस्तों? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को हमारा एकीकरण यानी कि राजस्थान दोस्तों पूरा बनकर तैयार हो गया था। तो इसका आंसर हो जाएगा B. Next question number four, Rajasthan में पत्रकारिता के भीष्म पितामह हैं। यानी दोस्तों पत्रकारिता के भीष्म पितामह पितामह कौन है दोस्तों? तो आप सभी को पता होना चाहिए, पंडित जाबरमल शर्मा, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की विद्रोह की शुरुआत कहाँ से हुई थी? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आप सभी को पता होना चाहिए। देखिएगा, नीमच छावनी, एरिनपुरा छावनी, देवली छावनी या फिर नसीराबाद छावनी। तो नसीराबाद इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, डी आंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, राजस्थान के किस प्रदेश में बीहड़ मिलते हैं दोस्तों? राजस्थान के कौन से प्रदेश में बीहड़ मिलते हैं? ठीक है, तो बीहड़ आपको पता है दोस्तों, ठीक है, चंबल बेसिन पे मिलते हैं। तो ये आंसर हो जाएगा बी आंसर। ठीक है, इजी प्रश्न था। राजस्थान की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है दोस्तों, राजस्थान की सबसे ऊंची पर्वत चोटी देखिएगा, बैरट, जरगा, तारागढ़ या फिर गुरु शिखर। तो दोस्तों आप सभी को पता है दोस्तों गुरु शिखर इसका करेक्ट आंसर होने वाला है। इसकी ऊंचाई कितनी है? सत्रह सौ बाईस। ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, चलिए राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है? तो ये तो दोस्तों सभी राजस्थान वासियों को पता होना चाहिए, 30 मार्च को राजस्थान दिवस मनाया जाता है। ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जिस राज्य के साथ राजस्थान की सबसे छोटी अंतर्राज्यीय सीमा है, यानी दोस्तों राजस्थान के साथ ऐसा कौन सा राज्य है जिसकी दोस्तों राजस्थान की सबसे छोटी अंतर्राज्यीय सीमा बनती है? तो दोस्तों क्या हो जाए देखिएगा, गुजरात, पंजाब, हरियाणा या फिर मध्य प्रदेश। तो दोस्तों क्या होने वाला है देखिएगा, गुजरात, राजस्थान, गुजरात, पंजाब, हरियाणा या फिर मध्य प्रदेश। तो आप सभी को पता होना चाहिए दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा यानी पंजाब से दोस्तों मिलती है सबसे छोटी अंतर्राज्यीय सीमा। राजस्थान में पाई जाने वाली मिट्टियों में किसका क्षेत्र सर्वाधिक है? यानी कि कौन सी मिट्टी सबसे अधिक पाई जाती है, ठीक है, राजस्थान के अंदर? कांप मृदा, रेतीली मृदा, जलोढ़ मृदा या फिर लाल व पीली मृदा। तो सबसे अधिक दोस्तों क्या होती है? रेतीली मृदा। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होने वाला है। राजस्थान में चूलिया जल प्रताप, ठीक है, किस नदी पर बना हुआ है? ठीक है, ये भी ध्यान रखना है। और दोस्तों जो बांध है ना दोस्तों, डैम, डैम भी आपको याद कर लेना कि कौन सी नदी पर कौन सा बांध बना हुआ है। तो जूलिया जल जो है प्रताप वो कहाँ पर बना है वो यहाँ पर आपको बताना है। माही नदी, सोम नदी, चंबल नदी या फिर लूनी नदी। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा यानी कि चंबल नदी पर बना हुआ है। नक्की झील राजस्थान के किस जिले में स्थित है? दोस्तों यहाँ पर आपको बताना है नक्की झील कहाँ पर स्थित है, नागौर, जालोर, सिरोही या फिर पाली। तो नक्की झील राजस्थान के सिरोही दोस्तों, ठीक है, सिरोही जिले में स्थित है। तो ये आपको ध्यान रखना है, सी आंसर परफेक्ट आंसर होने वाला है। इंदिरा गांधी नहर परियोजना में लिप्त नहरों की संख्या कितनी है? पाँच, छः, सात, आठ। तो दोस्तों कितनी होने वाली लिप्त नहरें आप सभी को पता है, छः इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। राजस्थान में सर्वाधिक वन क्षेत्र, सबसे अधिक वन क्षेत्र कौन सा हो जाएगा? उदयपुर और राजसमंद जिलों में। यानी कि सबसे अधिक वन कहाँ पर है, यानी कि सबसे अधिक वन कहाँ पर पाए जाते हैं राजस्थान के अंदर, ठीक है, सवाई माधोपुर या करौली में, चित्तौड़गढ़ में या फिर कोटा और बारां जिलों में। तो सबसे अधिक वन दोस्तों पाए जाते हैं वो कोटा और बारां जिलों में, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिएगा अगला प्रश्न है, सागवान रोपण हेतु सबसे उपयुक्त जिला कौन सा है? यानी कि सागवान के लिए सबसे उपयुक्त जिला कौन सा हो जाएगा? जालोर एवं सिरोही, भरतपुर एवं अलवर, श्रीगंगानगर एवं बीकानेर या फिर बांसवाड़ा एवं उदयपुर। तो कौन सा करेक्ट आंसर होने वाला दोस्तों? ठीक है, सागवान के लिए सबसे दोस्तों उपयुक्त होने वाला भरतपुर और अलवर, यानी बी आंसर इसका करेक्ट आंसर होने वाला है।
तो दोस्तों आज की इस क्लास में हमने डिस्कस किए राजस्थान जीके के पंद्रह महत्वपूर्ण प्रश्न जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इनके क्वेश्चंस की आने की प्रोबेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा है। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना है, जिससे कि राजस्थान बीएसटीसी के एग्जाम के रिगार्डिंग ऐसे प्रश्न आपको मिल सके। और दोस्तों टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।